आज मैं आपके साथ शेयर कर रही पोहा की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक रेसिपी। जी हाँ, Poha Cheese Nuggets. ये बहुत टेस्टी रहते हैं, बहुत आसानी से बन भी जाते हैं। ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बच्चों को दीजिए, बहुत जल्दी बन जाते हैं। और जो हमारे पास इंग्रेडिएंट्स घर में पड़े रहते हैं, बस आप इससे आसानी से बना सकते हैं। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है और बहुत टेस्टी बनता है। तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे साथ, मेरे ही अंदाज़ में Poha Cheese Nuggets. चलिए शुरू करते हैं हमारे Poha Cheese Nuggets बनाना। इसके लिए मैंने ले लिया ये पोहा। ये मेरे पोहा लेकर और जितने आपको वो नगेट्स बनाना इतना पोहा लीजिए। और इसको मैंने चलनी पर रख के धो लिए थे। बस इन्हें हमें भिगोना नहीं है, सॉफ्ट करना है। चलनी पर रख के धो लें, सॉफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं एक कटोरी फ्रोज़न मटर। आपके पास फ्रेश हो तो फ्रेश मटर डाल लें। एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक चॉप कर लिया था। एक मीडियम साइज़ की प्याज ले लें, उसको भी बारीक चॉप कर लें आप। और ये शिमला मिर्च बारीक काट लिया मैंने इसको भी। हरी मिर्च छः से आठ पीस, या टेस्ट के अकॉर्डिंग जो आपको पसंद हो, जितनी मिर्ची आपको चाहिए। एक चम्मच भर के ले लिया मैंने रेड चिली फ्लेक्स, और ये मैं एक चम्मच भर के ले रही हूँ ये फरियाली मसाला, और एक चम्मच भर के ले रही हूँ मैं चाट मसाला। फरियाली मसाला वो है जो खिचड़ी में, फरियाली खिचड़ी में हम डालते हैं अक्सर, वो वाला फरियाली मसाला ले लें। और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले लें नमक, फ्रेश हरा धनिया, कोथमीर, और ये मैंने ले लिया है रेड चिली सॉस। और मैं इसमें मिला रही हूँ बहुत ही हेल्दी बनाने के लिए इसको लौकी, जिसको मैंने एकदम बारीक बारीक चॉप कर लिया था। लौकी अक्सर बच्चे खाते नहीं हैं, तो इसको आप इस तरह से इनको खिलाइए, बहुत हेल्दी रहती है। और ये नगेट्स में पता भी नहीं पड़ेगी कि हमने लौकी डाली। तो आप इसको लौकी को बारीक चॉप कर लो और इसका पानी इस तरह से निचोड़ के अलग कर दो, फिर इसको मिक्स कर लें। आप इस तरह से कई सब्जियां इसमें मिक्स करके बच्चों को आसानी से खिला सकते हैं, क्योंकि बच्चों को तो चीज़ नगेट्स बहुत पसंद आएंगे। और आप इस अंदाज़ में उनको कई तरह की सब्जियां भी खिला सकते हैं। सब्जियां जो आपके पास अवेलेबल हो या जो आपको पसंद हो वो डालिए इसके अंदर। सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लें आप। तो इस तरह आप इसको बढ़िया सा मिक्स कर लें ताकि हमारे मसाले चारों तरफ फैल जाएं और अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये इस तरह से, ठीक है।
पोहा आप कोई सा भी ले लें, मोटा पतला कोई सा भी। चलिए अब इसको बाइंडिंग के लिए हम डाल देते हैं कॉर्नफ्लोर। तो हम इसके अंदर पहले तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल के देखेंगे, इससे अच्छे से बाइंडिंग हो जाएगी। अगर नहीं हो तो आप थोड़ा सा और बढ़ा लें। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है कोई बात नहीं, आप इसके अंदर थोड़ा सा मैदा डाल दें, कॉर्न स्टार्च डाल दें, जो आपको पसंद हो वो डाल दें। हाँ, इसमें आप बेसन ज़रूर मत मिलाइए क्योंकि बेसन से टेस्ट बिल्कुल चेंज हो जाता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत अलग आता है। तो आप इसमें इस टाइप के कोई सी भी चीज़ इसमें मिक्स कर लें। तो ये देखिए इस तरह से कर लें आप, और इसको इस तरह से मिक्स करके आप ऐसी मुट्ठी बना बना कर देख लें। अगर ये अच्छे से बाइंडिंग हो रही है तो ठीक, वरना आप इसके अंदर थोड़ा सा और कॉर्नफ्लोर मिला दें। इसमें थोड़ा सा और कॉर्नफ्लोर मिला के आप देख लें। जब तक कि आप इसमें कॉर्नफ्लोर मिलाएं जब तक कि ये अच्छे से बाइंडिंग हो जाए, क्योंकि हम जब फ्राई करेंगे तो ये बिखर जाएगा, तो इसके लिए इसकी बाइंडिंग ज़रूरी। मैंने एक चम्मच और कॉर्नफ्लोर मिला के देख लिया और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ मैं। देखिए इस तरह से बढ़िया सा मिक्स करना, ठीक है। और इसमें हल्का सा पानी डाल के, बहुत हल्का सा, बस दो चार चम्मच इतना पानी डालें और उसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये अच्छे से बाइंडिंग हो जाए इसकी, क्योंकि पोहा बहुत रूखा रहता है तो बहुत आसानी से इसका गोले नहीं बन पाएंगे और ये बिखरेगा तेल में जाके। इसलिए इसमें हल्का सा पानी मिला के आप इसको बढ़िया सी बाइंडिंग कर लें ताकि हमारा कॉर्नफ्लोर भी हल्का सा भीग जाए और अच्छे से बाइंडिंग हो जाए इसकी। देखिए इस तरह से, और इस तरह से आप बना के देख लें, जिस जगह पे आके ये अच्छे से गोले बन रहा है तो ये हमारा पोहा का मसाला तैयार है, इसका मतलब ये, ठीक है। आप सब्जियां और टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए और मसाले भी आप कई तरह से और बढ़ा सकते हैं जो आपको पसंद हो। चलिए दूसरे साइड मैंने तेल रख लिया है और गैस पे रख के इसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं एक दूसरे बर्तन में चीज़ को किस लेती हूँ, तो आप इसको कद्दूकस कर लें चीज़ को, ये इस तरह से। तो चीज़ आपको जितनी भी चाहिए, जितनी ज़्यादा भर भर के बनानी है आप इतनी चीज़ ले लें और इसको अच्छे से कद्दूकस करके एकदम बारीक से कर लें या हाथ से ही अच्छे से इसको क्रश कर लें, जैसे भी आपको पसंद हो वैसा कर लें। और इस तरह से पोहा के गोले बनाएं आप गोल गोल। शेप आप अपने पसंद से दूसरे टाइप का भी दे सकते हैं, लंबे भी बना सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं, जैसे आपको शेप पसंद हो वो बना लें आप। और इस तरह से इसको बीच में चीज़ को रखकर इस तरह से इसको प्रेस कर दें और चीज़ को पूरा अंदर तक कवर कर दें।
ताकि चीज़ तेल में बाहर नहीं बिखरे और बहुत अच्छे से इसके अंदर से कवर हो जाए। ये देखिए इस तरह से चीज़ अंदर करके और गोला बना लें बढ़िया सा। वो तेल अच्छा गर्म कर लें मीडियम फ्लेम पे और बस हमारे नगेट्स डालते जाएँ आप, फ्राई कर लें आप। आप चाहें तो इसको बेक भी कर सकते हैं, माइक्रो में बेक कर लें 180 डिग्री प्री हीट करके। आप चाहें तो इसको 15 मिनट के लिए बेक कर सकते हैं, वो भी अच्छे लगते हैं, लेकिन फ्राई हुए ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप जैसा आपको पसंद हो वैसा कर लें। आप इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए एक एक करके ये ऐसे हमारे सारे नगेट्स हम तैयार कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे रख के हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम ही रहने दीजिए ताकि ये अच्छे से अंदर से भी तला जाए और बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, ऊपर से गोल्डन हो जाए। तो ठीक है, इस तरह से आप इसको बना के और इसको फ्राई कर लें। इसका शेप आप स्क्वायर में भी बना सकते हैं, सिलेंडर साइज़, सिलेंडर टाइप के भी बना सकते हैं। तो शेप आप अपनी पसंद से बनाइए जैसा आपको पसंद हो। और इस तरह से बनाकर एक एक करके आप सारे चीज़ नगेट्स बना लें, फ्राई कर लें। और आप जब तक इसको फ्राई करें जब तक कि ये अच्छे से ऊपर से बादामी से गोल्डन से नहीं हो जाए और एकदम क्रिस्पी नहीं हो जाए। देखिए इस तरह से इसको प्रेस करते हुए आप बना लें और बीच में एक होल करें और इसके अंदर चीज़ भर दें आप बहुत सारी। और फिर आसपास से कवर करके इस तरह से आप इसको एकदम बढ़िया सा कवर कर दें चीज़ को और उसके गोले बना लें इस तरह से। ये देखिए इस तरह से बहुत टेस्टी बनते हैं ये चीज़ नगेट्स, बहुत अच्छे लगते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस बार। और अगर आपको पसंद आ रहा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके चीज़ नगेट्स कैसे बने। तो इस तरह से आप अपने पूरे poha Cheese Nuggets को तल लें। ये देखिए इस तरह से एकदम क्रिस्पी हो जाए जब तक आप इसको तलें, ठीक है। अब इसको एक हम स्ट्रेनर पे निकाल लेते हैं और एक प्लेट में आप टिश्यू पेपर पे निकाल लें ताकि आपका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए पूरा। ये इस तरह से देखिए तेल निथारते हुए आप निकाल लें एक प्लेट में। और फिर बाकी के भी आप सारे नगेट्स इसी तरह तल लें आपके। फ्लेम को आप हाई मत करिए, मीडियम टू स्लो ही रखिए पूरे टाइम। चलिए तो तैयार है मेरे poha Cheese Nuggets. गरम गरम खाइए, एंजॉय कीजिए, बहुत टेस्टी लगते हैं। और इसको आप चाहें तो दही चटनी के साथ या मोमोज चटनी के साथ, जिससे भी आपको पसंद हो उससे खाइए, बहुत अच्छे लगते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगे।
इसको गर्मा गर्म ही खाइए। तो तैयार है मेरे Poha Cheese Nuggets. देखिए मैं इस तरह से आपको एक तोड़ के भी बता देती हूँ कितना अच्छा लग रहा है ये। ये देखिए कितनी भर भर के चीज़ इसके आई है, कितनी अच्छी लग रही है और बहुत टेस्टी लगते हैं ये। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए आप मेरे ही तरह, मेरे अंदाज़ में, मेरे साथ। चलिए, अगर आपको पसंद आती है मेरी रेसिपी तो मेरे रेसिपी को लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। अगर आप ऐसी ही नई रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे साथ बने रहिए। चलिए, होती मुलाकात एक और ऐसी ही टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.